तो मैंने एक आपको बात बता दी कि अगर आपके पास एक स्मार्ट गोल होगा तो जाहिर तौर पे ये कॉन्टिन्यूटी अपने आप बनी रहेगी। सवाल का जवाब मिल गया, ये कॉन्टिन्यूटी क्यों नहीं बनी रहती है, मोटिवेशन क्यों खत्म हो जाता है? क्योंकि हमारे पास एक ऑब्जेक्टिव प्लान अपने लिए है ही नहीं। और देखो आज के समय की सबसे बड़ी एक, मतलब इसको हम कह सकते हैं कि ये ब्लेसिंग भी है, और जिसको जैसे साइंस में पढ़ते थे ना, साइंस इज अ बून और बेन, तो हर चीज के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। In the current time we are living in an information era, we are flooded with the information. और जब किसी चीज की बाढ़ होती है ना, तो बाढ़ में बहने का खतरा काफी बढ़ जाता है। तो जब इतना कुछ आपके लिए को आकर्षित कर रहा है, और जहां भी आप आकर्षित होते हैं वो चीज आपका क्या लेती है, अट्रैक्शन लेती है। आप उधर पहले अट्रैक्ट हो गए तो आपका अटेंशन वहां पे जाता है। जहां भी आपका अटेंशन जा रहा है वो आपका ध्यान, आपकी एनर्जी, आपकी समझ को वो चीज एब्जॉर्ब कर रही है। तो एक पहला काम तो मैंने आपको बता दिया। यहां पे हम to the point, to do points भी मेंशन करेंगे, सिर्फ ज्ञान की बात नहीं होगी कि आप वो काम करना शुरू कर दें। टू डू पॉइंट्स क्या क्या हैं? सबसे पहली बात तो स्मार्ट गोल सेटिंग, और उसको अचीव करना है आपको। Smart goal setting daily basis पे, लंबा गोल जो है उसको डेली बेसिस पे ब्रेक करो। ये सबसे पहला टू डू पॉइंट है, प्रैक्टिस पॉइंट है जो आपको शुरू करना है। इससे एक फायदा यह होगा कि आप डिसएंगेज्ड होना छोड़ देंगे, क्योंकि आपके पास टास्क ही इतना है। अब आपको इतने विषय पढ़ने हैं, इतने विषय पढ़ने हैं, आप अगर उसको डिवाइड कर लें तो आपके पास भटकने का कोई समय नहीं है। आप पूरी तरीके से इंगेज रहेंगे, डिसएंगेज्ड होने का खतरा आपके पास नहीं रहेगा। ठीक है, तो सबसे पहला, पहली बात स्मार्ट गोल सेटिंग और उसको रियलाइज करना शाम तक, ये आपकी CONFIDENCE को भी बूस्ट करेगा। आपके अंदर ये CONFIDENCE आएगा कि मैं जो अपने आप से वादा करता हूं उसको मैं पूरा करता हूं।